बचे तो गटकरी जी की जो एनों ने जो काम किया है सब लोग उसकी तारीफ करते हैं लेकिन जो मुझे पता चला जैसी एनचाई के बारे में बता रहे हैं कि एनचाई की जो फिनेंसिल सिचुएशन अच्छी नहीं है और जो टोल कलेक्शन की बात कर रहे हैं उससे उनकी में बता सकते हैं कि सुनाएं कि फिर उन रोड्स को वापस प्राइवेट सेक्टर को बेचने की तैयारी है तैंक यू जिन रोडों को वापस ने चैयाई लेती है तैंक यू मैं सबसे पहले बताना चाहूंगा कि एनेचाई की position financially बहुत strong है और मैं house के record पर बता रहा हूं कि मैं 5 लाग करोड के रोड हर साल बना सकता हूं और मुझे हमारे पास पैसे की कमी नहीं है सर और आप ये member of parliament हैं उनको पूछो कोई भी party का है जो मुझे रोड मांगने के लि people a rating है और मैं थोड़ा सा finance का थोड़ा सिखा हूं मैं expert नहीं हूं हमारे जावडेकर ज्यादा economy को जानते हैं पर मैंने भी MBA किया है मैं आपको बताता हूं मेरा हमारा model इतना पक्का है राजियुजी कि हिंदुस्तान में आने वाले तीन साल के अंदर टोजार चोविस स्वापत होने के पहले मैं 26 green express आवे बना रहा हूं दिल्ली से डेराडून दो घंटे में दिल्ली से हरिद्वार दो घंटे में दिल्ली से जाइपूर दो घंटे में दिल्ली से चंदीगर ढ़ाई गंटे में दिल्ली से अमरुसर चार गंटे में दिल्ली से कटरा छे गंटे में दिल्ली से स्रीनगर आठ गंटे में दिल्ली स से दिल्ली साड़े चार गंटे लगते थे अब 40 मीट में आ रहे हैं प्लीज प्लीज मैडम पैट कर कसा है वो भी चल रहा है वारनसी से कलकत तक है तो सर मैं आपको इतना है बता रहा हूं 26 ग्रीन हाइवे बना रहे है नरेंदर मोदी जी के नेतरूतों में 2024 समापत होने के प एक बैंक बोल रहे थी मेरे 25,000 क्रोल लो दूसरी बैंक बोल रहे थी मेरे 25,000 क्रोल लो मेरे मुझे 6 पाइंट फाइव उपर लो पैसा मिला है हिंदुस्तान में AAA रेटिंग NHI का है और NHI के लिए कोई फाइनांशिल तकलिप नहीं है इस देश में और NH डिक्लियर करके यह जो कमश्ण syrup यहाऐ तरफ एक यह आठ साल में कितना बदल हूआ है आप यह देखिए और विश्वास रखिए मैं जो बोल रहा हूं रेकॉर्ड पर बोल रहा हूं और इस रिकॉर्ड पर विश्वास के साथ बताता हूं कि यह पूरा हूल एंग्यू